Good morning students, class second. आज हम करते हैं hindi रीडर का रिवीजन चैप्टर थ्री का, जिसका नाम है मेरा घोड़ा। चलो हम स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। घोड़े पर होकर सवार चला शहर को कल्लू यार। यानी कि जो कल्लू है एक लड़का, वो घोड़े पर सवार होकर चल दिया है। घोड़ा मारा ऐसा तान, नहीं किया कुछ उसने ध्यान, कि उसने ऐसा चाबुक मारा घोड़े पर कि उसने कुछ भी ध्यान नहीं दिया कि घोड़ा किस दिशा में जाएगा। घोड़ा भागा चाल हवाई, अब कुल्लू की सामत आई। जब उसने घोड़ा मारा तो घोड़ा अपनी चाल से तेज हवा की तरह भाग चला। अब कुल्लू की सामत आई। सामत यानी अब उसकी मुसीबत आई। जब घोड़ा अपनी उस धुन पर चलता है तो वो किसी को नहीं देखता। पहुंच गया वो अपने खेत, तो वो अपने खेत में पहुंच गया है जिसमें कुछ जिसमें थी कुछ गीली मिट्टी, उसमें कुछ गीली मिट्टी थी। उसने ऐसी कसी कमान झट से नीचे गिरे धड़ाम, कि उसने ऐसी जब उसने घोड़े को जोर से पकड़ा तो वो ऐसे धड़ाम से गिर गया नीचे अपने खेत में जाकर। तो यहाँ पर हमारी कविता खत्म होती है। अब हम उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर करते हैं जो आप अपनी सेपरेट कॉपी में करोगे। देखिए ये शब्दार्थ, कौड़ा, कौड़ा मीन्स होता है चाबुक, सामत मुसीबत, तान कसकर, धड़ाम, धड़ाम होता है जोर की आवाज करते हुए। जब वो धड़ाम से नीचे गिरा तो जोर की आवाज होती है ना, इस तरीका से। अब आते हैं हमारे प्रश्न होता है, जैसे कल्लू घोड़े से कैसे गिरा? कल्लू घोड़े से नीचे धड़ाम से गिरा। कल्लू ने घोड़े को क्या मारा? कल्लू ने घोड़े को क्या मारा था? कौड़ा। खेत की रेत कैसी थी? खेत की रेत गीली थी। तो ये हमारे क्वेश्चन आंसर हो गए हैं। अब हम करते हैं वचन बदलो। देखो वचन बदलो में आपको पता है ना, कमरा, एक कमरा है तो क्या बन जाएगा? कमरे। कार, कारें, पुस्तक, पुस्तकें, रोटी। अब देखो यहाँ पे बड़ी की मात्रा है ना, आपको मैंने बताया हुआ है, जब बड़ी की मात्रा आती है तो वो छोटी की मात्रा में कन्वेंट हो जाती है और वहां पर यह आ जाता है। तो जैसे रोटी, रोटियां, नदी, नदियां, लड़की, लड़कियां, खिड़की, खिड़कियां। अब आ गया हमारा जैसे माला, क्या बोलेंगे? माले तो नहीं बोल सकते, तो इसमें बोलेंगे माला, मालाएं, कथा, कथाएं, आशा, आशाएं, माता, माताएं। तो यहाँ पर हमारा ये रिवीजन खत्म होता है। आप अपनी इसे सेपरेट कॉपी में नोट करोगे। Thank you.